नमस्कार दोस्तों, Hindi Sahitya Warta में आप हैं सुभाष ठाकुर के साथ और हम तैयारियां कर रहे हैं N T A U जी सी नेट विषय हिंदी की। तो इसके अंतर्गत हम पढ़ रहे हैं आदिकालीन साहित्य। आदिकालीन साहित्य में हमने रासो साहित्य के बारे में कुछ एक चीजें पढ़ ली थी। आज हम पढ़ेंगे पृथ्वीराज रासो और आदिकालीन गद्य साहित्य। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले हम देखेंगे पृथ्वीराज रासो। तो दोस्तों, जो पृथ्वीराज रासो है वो रासो ग्रंथ की सबसे महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है और इसके संबंध में आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी कहते हैं कि चंदबरदाई हिंदी के प्रथम महाकवि माने जाते हैं और इनका पृथ्वीराज रासो हिंदी का प्रथम महाकाव्य है। तो देखिए दोस्तों, जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं वो क्या कहते हैं कि जो चंदबरदाई हैं वो हिंदी के पहले कवि हैं, ठीक है ना, और पृथ्वीराज रासो को क्या मानते हैं, वो पहला महाकाव्य मानते हैं। तो ये कथन भी कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि ये कथन किसने कहा है। क्लियर है। आगे हम देख लेते हैं कि पृथ्वीराज रासो के बारे में और क्या चीजें महत्वपूर्ण हैं। दोस्तों, इसके जो संस्करण हैं, चार इसके प्रसिद्ध संस्करण माने जाते हैं या जिसको हम अंग्रेजी में एडिशन कहते हैं। तो जो सबसे पहला या सबसे बड़ा जो संस्करण था, देखिए ये था 16,306 छंदों में। देखिए कितने ज्यादा छंदों की इसमें अधिकता थी और इसी के चलते इसको छंदों का अजायब घर भी कहा जाता है। आगे हम वो देखेंगे। सबसे बड़ा संस्करण जो था वो 16,306 छंदों में है और इसका प्रकाशन नागरी प्रचारणी सभा काशी से हुआ। क्लियर है दोस्तों यहां तक कि कहां से हुआ था इसका प्रकाशन? काशी नागरी प्रचारणी सभा से। और इसमें उनहत्तर समय हैं। समय का मतलब पार्ट्स एक तरीके से, या यूं कहें कि भाग, सर्ग भी आप कह सकते हैं। लेकिन अगर समय अगर लिखा गया है तो हमें समय ही इसको मानना है, क्योंकि वो समयों में ही लिखा गया है, ना कि सर्गों में। ठीक है दोस्तों, इसकी हस्तलिखित प्रतियां देखिए कहां पर हैं, उदयपुर के संग्रहालय में सुरक्षित हैं। कहां पर हैं? उदयपुर के संग्रहालय में इसकी जो प्रतियां हैं वो क्या हैं, सुरक्षित हैं। और इसका जो दूसरा संस्करण है उसमें सात हजार छंद हैं। देखिए उसमें थोड़े से घट गए, सात हजार पे पहुंच गए। और तीसरे में तीन हजार पांच सौ, तीसरे में कितने हैं, तीन हजार पांच सौ छंद हैं। और चौथा जो सबसे छोटा माना जाता है, सबसे छोटा संस्करण इसका कौन है, जो आखिरी वाला है, है ना, इसमें तेरह सौ छंद हैं। और इसी को क्या कहते हैं कि जो डॉक्टर दशरथ शर्मा हैं उन्होंने क्या माना है कि वो जो है मूल रासो उसको मानते हैं। किसको? ये जो तीसरे वाला इसका एडिशन आया, उस चौथे सॉरी जो आखिरी इसका एडिशन आया उसको वो क्या मानते हैं, वो इसका मूल रूप है या मूल रासो वही है। क्लियर है दोस्तों, किसने माना है ये? डॉक्टर दशरथ शर्मा ये कहते हैं, है ना, कि जो चौथा इसका संस्करण है वही क्या है, मूल रासो है। तो यहां तक क्लियर है। आगे हम देख लेते हैं कि जितने अभी हम देख रहे थे कि इसमें कितने ज्यादा छंद हैं, देखिए तो इसी की अधिकता के कारण शिव सिंह सेंगर ने इसको क्या कहा है, छंदों का अजायब घर कहा है। तो चलिए दोस्तों, ये हो गई बात पृथ्वीराज रासो के बारे में थोड़ी सी। अब हम देख लेते हैं कि पृथ्वीराज रासो को लेकर के बहुत सारे विद्वानों में अलग अलग मत मत हैं।
कुछ एक कहते हैं कि ये रचना प्रामाणिक है, कुछ एक कहते हैं कि अप्रमाणिक है, और कुछ एक ऐसे भी हैं वो कहते हैं कि ये अर्ध प्रामाणिक है, पूरी तरीके से इसको कह नहीं सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले जो प्रामाणिक मानते हैं इसमें आता है आपका डॉक्टर श्याम सुंदर दास, मोहनलाल विष्णुलाल पंड्या, मिश्र बंधु और कर्नल टाड। तो ये क्या कहते हैं कि ये रचना क्या है, प्रामाणिक है। लेकिन कुछ एक विद्वान ऐसे हैं जो कहते हैं कि ये अप्रमाणिक है। तो इसमें सबसे चौंकाने वाला जो नाम है दोस्तों वो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। क्यों? क्योंकि शुक्ल मानते इसको अप्रमाणिक हैं, लेकिन रखा इसको अपने हिंदी साहित्य के इतिहास में इन्होंने इनको जगह दी है। तो ये बात अपने आप में एक क्या है, आश्चर्यचकित करने वाली बात है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस आधार पर इसको अप्रमाणिक मानते हैं। ठीक है दोस्तों, जो दूसरे आते हैं देखिए वो जो नाम है इसमें कविराज श्यामलदास, गौरीशंकर ओझा, डॉक्टर बुलर, यहाँ पर बड़ी की मात्रा होगी, और मुंशी देवी प्रसाद। तो ये जो विद्वान हैं ये क्या कहते हैं कि ये रचना जो पृथ्वीराज रासो है वो क्या है, वो अप्रमाणिक है। लेकिन अब अन्य है देखिए वो कहते हैं कि अर्धप्रमाणिक है। तो इसमें आता है मुनिजन विजय, हजारी प्रसाद द्विवेदी, सुनीति कुमार चटर्जी और दशरथ ओझा। तो ये क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि ये जो पृथ्वीराज रासो है ये क्या है, ये अर्धप्रमाणिक है। ठीक है ना। इसके अलावा एक चौथा मत भी है जो नरोत्तम दास स्वामी का है, लेकिन उसको इतनी ज्यादा तवज्जो नहीं दी जाती। वो क्या कहते हैं कि वो कहते हैं कि जो चंदबरदाई थे उन्होंने पृथ्वीराज के दरबार में रहकर मुक्तक रूप में रासो की रचना की थी। ठीक है ना। तो उनके इस मत से कि रासो मूलतः प्रबंध काव्य नहीं था, कोई अन्य विद्वान इससे क्या है, सहमत नहीं है। तो इसलिए हम मानते हैं कि ये जो तीन मत हैं, प्रामाणिक, अप्रमाणिक या अर्धप्रमाणिक वाले, इनको ही हम मानते हैं। जो नरोत्तम दास स्वामी वाला है उसको किसी भी विद्वान ने मान्यता नहीं दी है। तो क्लियर है दोस्तों कि ये अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग मत दिए हैं। ठीक है, तो यहां पर याद रखना है कि जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं उन्होंने क्या माना, इसको अप्रमाणिक माना है। क्लियर है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं इसकी विशेषताएं क्या क्या हैं। दोस्तों अगर हम काव्यगत विशेषताओं की बात करें तो इसमें देखिए श्रृंगार और वीर रस प्राधान्य ग्रंथ माना जाता है इसको, क्योंकि ये आदिकालीन जितने भी हम ग्रंथ देखेंगे तो उसमें सबसे जो प्रमुख बात है वो यही है कि वो क्या है, श्रृंगार और वीर रस प्राधान्य ग्रंथ ही हैं। और जो पृथ्वीराज रासो है वो भी इसी तरह का क्या है, ग्रंथ है। प्रेम और शौर्य का चित्रण, तो श्रृंगार और वीर रस में क्या आएगा कि या प्रेम और शौर्य, शौर्य मतलब वीरता का इसमें वर्णन होगा, किसकी, पृथ्वीराज की जो वीरता है उसका वर्णन किया है चंदबरदाई ने। ठीक है, वस्तु वर्णन का आधिक्य देखिए दोस्तों कि इसमें अलग अलग वस्तु वर्णन का आधिक्य से अभिप्राय है कि इसमें हर एक चीज को, या यूं कहें कि हर एक विषय को उन्होंने क्या है, छूने की कोशिश की है। देखिए नगरों, वनों, सरोवरों आदि का वर्णन है ना, हर चीज को उन्होंने क्या है, चंदबरदाई ने समाहित करने की कोशिश की है पृथ्वीराज रासो में। ठीक है, नारी सौंदर्य चित्रण, अगर श्रृंगार रस की बात आएगी तो नारी सौंदर्य तो होगा ही होगा। ठीक है ना, तो उसका भी है कि जो संयोगिता थी वो पृथ्वीराज के लिए के प्रति कितनी आसक्त थी, है ना। और कई जगह पर क्या किया है, जो चंद्रबरदाई हैं उन्होंने उनकी सुंदरता का वर्णन किया है उसमें, ठीक है। और अगला जो है देखिए वो आता है भाषा। तो इसकी जो भाषा थी दोस्तों वो थी पिंगल भाषा। तो पिंगल ब्रज और राजस्थानी मिश्रित भाषा को क्या कहा जाता है, पिंगल भाषा कहा जाता है। तो ये इसकी भाषा शैली थी। अलंकारों और छंदों का आधिक्य। तो अलंकार और छंद जैसे कि हमने पहले ही पढ़ लिया जब हम इसके सामान्य से परिचय के बारे में देख रहे थे कि चार संस्करणों में हजारों इसमें छंद हैं, ठीक है। और जो इसके प्रकार हैं देखिए अड़सठ प्रकार के छंदों का इन्होंने अपने काव्य में क्या किया है, प्रयोग किया है। और इसी के चलते जो क्या कहा जाता है इसको छंदों का अजायब घर मैंने पहले भी कहा दिया। और जो चंदबरदाई थे उनका जो प्रमुख जो छंद है वो था उनका छप्पय छंद। तो उसका छप्पय छंद का उनको क्या कहा जाता है, विशेषज्ञ भी माना जाता है। ये भी कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो इसकी कुछ एक विशेषताएं हैं दोस्तों। अब हम देख लेते हैं इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। तो देखिए जो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी है वो इसे शुक-शुकी संवाद के रूप में रचित मानते हैं। तो देखिए शुक-शुकी संवाद क्या होता है, जैसे पक्षियों का एक तरीके से संवाद। अगला देखिए सन 1875 में बुलर ने पृथ्वीराज विजय ग्रंथ के आधार पर इसे अप्रमाणिक रचना घोषित किया। तो देखिए सबसे पहले किसने किया था इसको अप्रमाणिक रचना घोषित, 1875 में बुलर ने, ठीक है ना। तो ये जो पृथ्वीराज विजय है ये किसका ग्रंथ है, ये है कश्मीरी जो कवि हैं, है ना, जयानक, तो उनकी कृति है ये पृथ्वीराज विजय, ठीक है। तो इसके आधार पर इन्होंने कहा कि वो जो पृथ्वीराज रासो है ये क्या है, अप्रमाणिक रचना है। देखिए पृथ्वीराज रासो को पूर्ण रूप जलहण ने प्रदान किया और वो कौन थे, चंद्रबरदाई के पुत्र थे। तो इसको पूरा किसने किया था, जलहण ने इसको पूर्णता प्रदान की थी। पृथ्वीराज रासो के रचनाकार चंद्रबरदाई चंद्रबरदाई को छप्पय छंद का विशेषज्ञ माना जाता है। ये हमने बात पहले भी कंप्लीट कर ली थी। तो दोस्तों ये था पृथ्वीराज रासो के बारे में थोड़ी सी जानकारी। अब हम देख लेते हैं कि जो आदिकालीन गद्य साहित्य है उसके बारे में देख लेते हैं। यूं तो अधिकतर रचनाएं जो थी आदिकाल में वो क्या मिलती है हमें, काव्य में ही मिलती है, लेकिन कुछ एक चीजें हैं, कुछ एक ग्रंथ हैं जिनके आधार पर हम ये कह सकते हैं कि जो आदिकालीन साहित्य है वो गद्य में भी लिखा गया है। तो जो प्रमुख रचनाएं हैं उसकी देखिए वो कौन कौन सी हैं, Raulvel है, uktivyktiprakaran है और varnratnaakar हैं। तो चलिए इनको सबसे पहले हम सिलसिलेवार से एक एक तरीके एक एक करके देख लेते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं Raulvel. तो Raulvel ये ग्यारहवीं शती में रचित एक प्रेम काव्य है और इसका पाठ शिला अंकित है, या शिला में एक तरीके से ये सब क्या है, अंकित है, है ना। और ये ग्यारहवीं शताब्दी में रचित प्रेम काव्य है। तो कैसा काव्य है देखिए, Raulvel प्रेम काव्य है और इसकी रचना रोड़ा नामक रचनाकार, और इसके रचनाकार रोड़ा नामक कवि हैं। तो कई जगह ये रोड कवि हैं, कई जगह रोड़ा नाम मिलता है इनका, ठीक है। चंपू काव्य की प्राचीनतम हिंदी कृति, देखिए चंपू काव्य है ये। तो चंपू काव्य क्या होता है, जहां पर पद्य और गद्य दोनों क्या है, मिश्रित हैं। जैसे कि मैंने पहले भी कहा था ना कि अधिकतर रचनाएं क्या थी इस इस समय में, अधिकतर जो है पद्य में ही रची जा रही थी। तो Raulvel में भी इसका थोड़ा सा प्रभाव दिखता है, और लेकिन थोड़ी चीजें इसमें गद्य की भी हैं। जो आखिरी वाला भाग है वो क्या है, वो गद्य वाला है, ठीक है ना। तो इसलिए इसको क्या कहा जाता है, चंपू काव्य कहा जाता है, ठीक है। नायिका राउल के सौंदर्य, देखिए इसकी नायिका कौन है, राउल, उसके सौंदर्य वर्णन का पद्य और गद्य में इसमें क्या किया गया है, सौंदर्य का वर्णन किसमें है, पद्य और गद्य में है। किसके, नायिका के। नायिका कौन है, राउल, ठीक है ना। तो पद्य और गद्य में है तभी तो इसको चंपू काव्य कहा जाता है, ठीक है। इसी में, इसी से हिंदी में नक्शिक वर्णन की श्रृंगार परंपरा आरंभ होती है। तो क्या माना जाता है कि यहां से ही क्या होता है कि हिंदी में नक्शिक वर्णन, नक्शिक मतलब स्त्री के जो सर से लेकर के पांव तक, या मतलब उसका संपूर्ण वर्णन, ठीक है, कहां से हुआ था शुरुआत, इसी से मानी जाती है, Raulvel से ही, ठीक है। राजस्थानी की प्रधानता समेत हिंदी की सात बोलियों के शब्दों का प्रयोग मिलता है। तो देखिए इसमें भाषा कौन सी है, राजस्थानी की प्रधानता है, राजस्थानी है ना, और साथ ही साथ उसमें हिंदी की सात बोलियों के शब्द भी हमें देखने को मिलते हैं। लेकिन जो रामचंद्र तिवारी हैं वो कहते हैं कि मूलतः इसकी भाषा क्या है, मध्यदेशीय अपभ्रंश है। तो कौन सी भाषा है, मूलतः इसकी भाषा मध्यदेशीय अपभ्रंश है, ठीक है दोस्तों। तो ये था Raulvel के बारे में थोड़ी सी जानकारी। अब हम देख लेते हैं जो दूसरा ग्रंथ था वो था uktivyktiprakaran. तो देखिए इसके रचनाकार थे दामोदर शर्मा और रचनाकाल इसका था बारहवीं शताब्दी। जो हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं वो इसके बारे में कहते हैं कि जो ये uktivyktiprakaran है एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है, इससे बनारस और आसपास के प्रदेशों की संस्कृति और भाषा आदि पर अच्छा प्रकाश पड़ता है और उस युग के काव्य रूपों के संबंध में भी थोड़ी बहुत जानकारी प्राप्त होती है। तो यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा बंद होगा। तो ये किसका कथन है, ये है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का। ये कहते हैं कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ है और इसमें देखिए कहाँ कहाँ का बनारस और आसपास के प्रदेशों की संस्कृति भाषा आदि पर अच्छा प्रकाश पड़ता है, ठीक है। किससे, Raulvel से, ओ सॉरी uktivyktiprakaran से। और दामोदर शर्मा ने इसकी रचना राजकुमारों को कान्यकुब्ज और काशी प्रदेश में प्रचलित तत्कालीन भाषा में संस्कृत सिखाने के लिए की थी। तो इसकी रचना देखिए मेनली किस चीज के लिए हुई थी, जो राजकुमार थे, कौन से राजकुमार, जहां पर ये कब कवि थे, कहाँ थे ये, महाराजा गोविंद चंद्र के सभा पंडित माने जाते हैं ये, किसके, महाराजा गोविंद चंद्र के सभा पंडित। कौन, दामोदर शर्मा, ठीक है ना। तो ये क्या कहते हैं कि इन्होंने इसकी रचना क्यों की थी? उनको संस्कृत सिखाने के लिए की थी, राजकुमारों को संस्कृत और तत्कालीन भाषा में संस्कृत सिखाने के लिए, मतलब तत्सम शब्दों को सिखाने के लिए, ठीक है। तो इस पुस्तक से ये सिद्ध होता है कि उस समय हिंदी व्याकरण की ओर ध्यान दिया जाने लगा था। तो ये इस पुस्तक की क्या एक विशेषता है कि यहां से हिंदी व्याकरण की ओर ध्यान दिया जाने लग गया था। क्लियर है दोस्तों? अब हम देख लेते हैं आखिरी जो रचना है varnratnakar. तो इसके रचनाकार देखिए कौन है, ज्योतिरीश्वर ठाकुर हैं और उन्होंने इसकी रचना चौदहवीं शताब्दी में की, ठीक है। तो इसका जो ढांचा है वो विश्वकोशात्मक है। विश्वकोशात्मक मतलब एनसाइक्लोपीडिक, ठीक है ना। तो इसमें सब चीज़ों का मतलब एनसाइक्लोपीडिया का मतलब है जहां पर सारी चीज़ें क्या है एक जगह हों। तो varnratnakar का रूप भी क्या है वैसा ही माना जाता है कि इसमें सब चीज़ें एक तरीके से समाहित थी, ठीक है। डॉक्टर सुनीति कुमार चटर्जी ने इसका संपादन किया और प्रकाशित भी कराया। तो किसने किया इसका प्रकाशन? डॉक्टर सुनीति कुमार चटर्जी ने। संपादित भी उन्होंने स्वयं ही किया इसको, है ना। और ये मैथिली हिंदी में रचित गद्य पुस्तक है। तो देखिए मैथिली हिंदी की यह है, ये कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि मैथिली हिंदी में रचित गद्य पुस्तक कौन सी है, varnratnakar, और सबसे पहली इसको ही माना जाता है, ठीक है। तो चौरासी सिद्धों के नाम इसी ग्रंथ में ही मिलते हैं। देखिए जो चौरासी सिद्ध हुए हैं उनके नाम भी कहां पर मिलते हैं, सबसे पहले varnratnakar में ही मिलते हैं। तो ये थे दोस्तों आदिकालीन हिंदी गद्य साहित्य और पृथ्वीराज रासो के बारे में हमने थोड़ी सी जानकारी आज ली। फिलहाल आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। जय हिंद, जय भारत।